नौजवानों मस्जिदों को आबाद रखो।
और इनकी ये कुंठित मानसिकता, ये ऐसे जंग लगी हुई है और इस जंग में जब सनातन रूपी केमिकल पड़ेगा,
ये जो ताकतें हैं ना तुम्हारे दिल से जब इत्तेहाद को निकालना चाहते हैं, क्यों निकाल?
निशाचरों की कोई श्रेणी नहीं होती। निशाचर भी आध्यात्मिक रास्ता चुनते हैं, लेकिन वो छुप छुप के चुनते हैं।
अयोध्या नगरी का महापर्व है, विराट राम मंदिर का भव्य समारंभ है, प्रभु राम का आगमन है, राम भक्तों का रौला है। वर्षों के इंतजार के बाद सरयू तट पर बसी अयोध्या अपने आराध्य के स्वागत में सज रही है, संवर रही है, सुंदर बनती जा रही है। 20 दिन बाद 22 जनवरी को राम लला की प्राण प्रतिष्ठा है, लेकिन उससे पहले विघटनकारी ताकतों ने विघ्न बाधाएं डालनी शुरू कर दी हैं। बाबरी पंथी पैरोकारों ने भड़काऊ भाषण देना शुरू कर दिया है। राम के नाम का न्योता ठुकराया जा रहा है। Ram Mandr को मानसिक गुलामी का मार्ग बताया जा रहा है। हिंदुओं की आस्था पर चोट की जा रही है और जिसे देखते हुए अयोध्यावासी संत समाज से आने वाले भविष्यवक्ता राजपुरोहित मधुर जी ने 22 जनवरी के बाद की जो तस्वीर दिखाई है, उसमें निशाचरों की क्या जगह बताई, ये जानने के लिए देखिए Dharm Gyan.
नमस्कार, Dharm Gyan के दर्शकों का स्वागत है। मैं हूं आपके साथ kavita राणा। आज हमारे साथ मौजूद है एक ऐसी प्रभावशाली शख्सियत जिनके इस समाज में बतौर कथावाचक, ज्योतिषी और आध्यात्मिक गुरु के तौर पर जो जाने जाते हैं, प्रभु राम की नगरी अयोध्या से राजपुरोहित मधुर जी महाराज जी, आपका सबसे पहले तो स्वागत है।
नमस्कार जी।
अब जो कि आचार्य जी अयोध्या से आते हैं तो सबसे पहला सवाल मैं आपसे यही जानना चाहूंगी, 22 जनवरी के बाद की जो तस्वीर है, रामलला की प्राण प्रतिष्ठा के बाद देश में जो अराजकता फैली है, उस पर उसका क्या प्रभाव आपको लगता है कि पड़ेगा?
देखिए, राम राज्य, राम राज्य की पुनर्स्थापना हो रही है, सनातन की पुनर्स्थापना हो रही है।
जी।
सनातन अभी था, आगे रहेगा, कलिकाल चल रहा है। कलिकाल के प्रथम चरण में भगवान राम की पुनर्स्थापना, यानी कि कलिकाल अर्थात कल्कि के अवतार से पहले भगवान राम स्वयं एक अपने स्थान पर जहां उनका जन्म हुआ वहां विराजमान हो रहे हैं। देश और विदेश में यदि देखा जाए, फैली हुई अराजकता या फिर युद्ध तमाम प्रकार से, जैसे कि हमास और तमाम ऐसे देश जो लगे हुए हैं, जो युद्धों में तब्दील हो रहे हैं, भगवान राम की व्यापकता सर्वत्र विराजमान है। और राम यत्र तत्र सर्वत्र होने के नाते राम पूजनीय इसलिए हैं क्योंकि सनातन के धर्मध्वज में जैसे सूर्य की किरण पड़ने पर कमल विकसित होता है, ऐसे ही राम की प्रतिभा से प्रत्येक जनमानस में सनातन विकसित होता है।
जी।
अब उस सनातन की पुनर्स्थापना में विश्व में ही नहीं, राष्ट्र में ही नहीं, अपितु जन जन में फैली हुई जो तमाम प्रकार की संकीर्ण विचारधारा है, जो ऐसे तमाम प्रकार के कपटी, दंभी, छल वाले, युक्त वाले जो ऐसे लोग हैं, उनके मन से भी कहीं ना कहीं आंतरिक विचारधाराओं का, ऐसी विचारधाराओं का समन होगा। राम राज्य की पुनर्स्थापना से घर घर राम तो विराजेंगे ही, लेकिन अंतर मन में जो मंदिर बना हुआ है वहां भी राम आकर के स्वयं विराजमान होंगे और हनुमान जी वायुपुत्र के रूप में सबके मनोदशा को कहीं ना कहीं एक सुचारू रूप से धर्म के प्रति कटिबद्धता में परिवर्तित करेंगे।
जी।
जी।
जो जिनके मन में नफ़रत फैली हुई है, क्या वो नफ़रत खत्म हो पाएगी? मैं नफ़रत, मैंने यहाँ पे अराजकता, नफ़रत शब्द का इस्तेमाल इसलिए किया क्योंकि अब जैसे जैसे शुभ घड़ी आ रही है, बयान बड़े भड़काऊ सामने आ रहे हैं।
हम्म, हम्म।
आप भले ही असदुद्दीन ओवैसी का बयान ले लीजिए, जिसमें उन्होंने बड़े डंके की चोट पर हैदराबाद में एक रैली को संबोधित करते हुए कहा है कि भाई आप देश के नौजवानों को कहा है कि आप अपनी ताकतों को कमज़ोर मत होने दीजिए, हम अपनी जो मस्जिदें हैं उन्हें बहाल करके रखेंगे, आबाद करके रखना है मस्जिदों को।
जी। हम्म, हम्म।
आप समाजवादी पार्टी के जो नेता है शफीकुर रहमान बर्क का ले लीजिए, उनका कहना है कि ताकत के बल पर बाबरी मस्जिद छीनी गई है, मस्जिद ली जाएगी। तो इस तरह के जो बयान आते हैं, जो भड़काऊ बयान आ रहे हैं, इनका क्या?
देखिए, ऐसा है, पूर्व काल में अपराधियों द्वारा, ऐसे दुर्दांत अपराधियों द्वारा जो ऐसी परिस्थिति हमारे धर्म के प्रति बनी, हमारे धर्म में विलुप्तता तो नहीं आ पाई, क्योंकि आक्रांताओं ने जो तमाम प्रकार के ऐसे मुगल शासनकाल में हमारे धर्मध्वज को खंडित किया और वहाँ पर एक मज़ार, एक मस्जिद ऐसी स्थापित की जिसका कोई अस्तित्व ही नहीं है।
हम्म।
ऐसी मस्जिदों का देखिए, धर्म हम तब अपने हाथ में लेते हैं जब हमें न्याय पर भरोसा ना हो। मुझे लगता है कि अभी न्याय पर भरोसा है और ऐसे बयान वीर, ऐसे तमाम प्रकार के बयान देने वालों को ये चीज़ें सदैव उनके संज्ञान में होना चाहिए कि जब सरकार का जो फैसला है, जो कोर्ट का फैसला है, जो शासन का फैसला है, हम सबसे पहले उसका सम्मान करते हैं। और हमारे यहाँ एक नीति बताई गई है, सठम साठ्यम समाचरित, जो जैसा करता है उससे बढ़ चढ़ करके हमारे सनातन में उसको देने की क्षमता हमारे साधु संत महात्माओं में ही है।
जी।
और यदि सनातन प्रत्येक मानव में जागृत हो गया तो ऐसे ऐसे व्यक्ति पड़े हुए हैं जो कि कहीं ना कहीं इन आक्रांताओं का समूल विनाश करने का एक अपने अंदर एक हैसियत उनके अंदर है, और वो इसलिए है क्योंकि हनुमान जी साक्षात कृपा करते हैं। तो ऐसे बयानों से हिंदुत्व या फिर हिंदू राष्ट्र या फिर राम राज्य की कल्पना पर किसी भी प्रकार का कोई ठेस नहीं पहुंचेगा। आघात तो होते जाते रहते हैं, आघातों से हम लोग घबराते नहीं। मानव जब जोर लगाता है पत्थर पानी बन जाता है।
जी।
और कायर होते हैं जो ऐसे बयान वीर लाते हैं, ऐसे बयानों को लेके आते हैं। हमारे ही धर्म में आजकल आप लोगों ने देखा होगा तमाम प्रकार के ऐसे अपराधी अराजक तत्व हैं, हमारे पवित्र ग्रंथ श्री रामचरितमानस को फाड़ करके जलाते हैं और ऐसे राम के प्रति तमाम प्रकार की अभद्र भाषाओं का प्रयोग करते हैं, राम को कल्पनाशील बताते हैं। शास्त्रों में, पुराणों में, मतों के अनुसार सरयू के तट पर विराजमान वो सुंदर जो अयोध्या नगरी है, पवित्र नगरी है, वहाँ पर भगवान राम के जन्मस्थली का वर्णन साक्षात दिया गया है।
जी।
तो प्रश्न करने वाले ऐसे मूर्खवत तमाम प्रकार की परिस्थितियों में व्यक्ति बंधे हुए हैं और वो उनका प्रश्न ऐसा रहता भी है समाज में कि वो कहीं ना कहीं भ्रम फैलाने का। देखिए तमाम, यदि अभी मान लीजिए कि गौतम बुद्ध को ही ले लिया जाए, महर्षि गौतम बुद्ध, गौतम बुद्ध को एक भगवान की श्रेणी में रखा गया है, भगवान को माना जाता है, भगवान के रूप में माना जाता है। लेकिन आप देखेंगे तो गौतम बुद्ध ने भी कहीं दूर जाकर के तपस्या नहीं की, बट वृक्ष का ही सहारा लिया, बट वृक्ष का सहारा लिया, बट वृक्ष में साक्षात नारायण वास करते हैं।
जी।
तो ऐसे में तमाम प्रकार के ये बयान देने वाले लोग और इनकी ये कुंठित मानसिकता, ये ऐसे जंग लगी हुई है और इस जंग में जब सनातन रूपी केमिकल पड़ेगा, जब ये केमिकल इनके दिमाग में जाएगा तो ये पुनर्घर वापसी करेंगे। ये लोग भी हिंदू थे और हिंदू ही हैं, लेकिन पछतावा इसलिए होता है क्योंकि टोपी लगी हुई है, टोपी समाज में उतार नहीं सकते, तो समस्या यहाँ भी आ जाती है।
हम्म।
जी।
आपने कहा इनके घर वापसी होगी, क्योंकि जो आज एक खास वर्ग के लोग जो बोल रहे हैं वो हिंदू थे, उनके घर वापसी होगी।
जी। हम्म।
लेकिन मैं आपसे जानना चाहती हूँ कि उनका क्या, जो खुद को हिंदू बताते हैं लेकिन उनके आचरण से नहीं लगता कि वो हिंदू है।
हम्म।
आप भले ही बात कर लीजिए, डीएमके नेता लोग हैं, जो स्टालिन है, स्टालिन के बेटे हैं, वो ये बात करते हैं कि हिंदू धर्म को जड़ से मिटाना चाहिए।
हम्म।
अभी हाल ही में आपके आरजेडी के बाहर जो पोस्टर लगे हुए हैं, लालू यादव के घर के बाहर जो पोस्टर लगे उसमें लिखा है कि मंदिर मानसिक गुलामी का मार्ग है।
हम्म। हम्म।
तो जब अपनी ही, जब हिंदूवादी नेताओं के, आपने कहा ना जुबानी प्रहार होते हैं, हिंदुओं की आस्था पर जब चोट ये करते हैं, तो इन लोगों का भविष्य आप किस ओर देखते हैं?
हम्म। देखिए, भविष्य क्या होता है कि जब अंधकार दूर होता है, सूर्य की किरण हमेशा प्रकाश बिखेरती है, सनातन प्रकाश बिखेरता है।
जी।
ये अंधकार हैं। इन्होंने क्या किया कि सनातन के ही सुरक्षा में, सुरक्षा चक्रों में अपना जीवन यापन किए। आज ये सुरक्षित महसूस कर रहे हैं। ये जो काल अभी बीता हुआ है, जो गुजरा हुआ है, गुलामी के दौर से हम लोग निकले और उसके बाद पुनर्मंदिर स्थापना, राम राज्य की स्थापना, आज ये जो देख पा रहे हैं और इनका जो मुंह खुला हुआ है, ये कहीं ना कहीं ईश्वर की कृपा है, प्रेरणा है। उस प्रेरणा का गलत इस्तेमाल कर रहे हैं।
हम्म।
पूर्वजों ने इनके अभिशाप के रूप में इनको प्राप्त किया है, वरदान के रूप में नहीं है। ये कहीं ना कहीं उनके कुछ ऐसे पूर्व जन्मों में ऐसे कर्म थे, ऐसे कुकृत्य थे, जो ऐसे दुर्दांत अपराधी कहीं ना कहीं आकर के हिरण्यकश्यप जैसे पैदा हो गए।
जी।
वरना तो प्रहलाद भी पैदा थे, अपने पिता को ज्ञान दे रहे थे। तो सत्ता का लोभ, वो चाहे स्टालिन हो, कोई भी हो, सत्ता का लोभ जब जब व्यक्ति को सताता है, जब जब वो सिर पर परवान चढ़ करके बोलता है, तब तब व्यक्ति क्या होता है कि वो मदमस्त हाथी की तरह और सरोवर में जाता है और वो स्वयं भूल जाता है कि मैं कर क्या रहा हूँ।
हम्म।
तो ऐसे में धर्म के ऊपर बार बार प्रहार, कुठाराघात, तमाम प्रकार के अराजक तत्व ऐसे अभी समाज में जीवित हैं, आगे भी रहेंगे और इनकी आवश्यकता भी है। जब जब इनकी अराजकता समाज में आएगी, समाज हमारा जो हिंदू वर्ग है, जो और भी हमारे सनातन के प्रति कटिबद्धता रखते हैं, उनके अंदर एक अलग सी ऊर्जा व्याप्त होगी, एक दहकती हुई ज्वाला, एक धधकती हुई ज्वाला व्याप्त होगी।
हम्म।
उस ज्वाला से क्या होगा कि इन जैसे दुर्दांत अपराधियों का समूल विनाश होगा। और मुझे लगता है कि हनुमत कृपा, जीवन में राम की कृपा जब प्राप्त होगी तो वो दहकती हुई ज्वाला वो भद्रम अर्थात कल्याण के लिए आगे बढ़ेगी। जी।
ऐसे लोगों को आप किस श्रेणी में रखते हैं?
देखिए, श्रेणी तो हमारे यहाँ चार वर्ग बतलाए गए, लेकिन हम उन श्रेणियों में अभी आ, क्या कहा जाए कि कुंभ मेला लगा था, आदरणीय प्रधानमंत्री मोदी जी अभी गए, जाने के बाद महात्माओं को उन्होंने प्रणाम किया, सबको प्रणाम किया, गंगा में स्नान किया, लेकिन उन्होंने पद प्रक्षालन किसका किया?
हम्म।
सफाई कर्मचारियों का।
जी, जी।
तो श्रेणी की कोई बात ही नहीं है, यहाँ सभी मानव बराबर हैं। सनातन प्रत्येक, ये जातिवाद को छोड़ करके सनातन सदैव मनुष्य को उत्थान पर, भगवान राम ने सबरी के जूठे बैर खाए, भगवान राम कोल भीलों का संग लिए, भगवान राम कहीं ना कहीं निषाद राज गुह का अपना संग बनाए, अपना साथी बनाए, तो ऐसे में वो सबको ले करके चले, राम सबके हैं।
हम्म।
तो राम की अगर परिभाषा देखी जाए <coughs> तो यदि राम की अगर परिभाषा देखी जाए तो राम सबके हैं, और राम यदि सबके हैं तो वो कल्पनाशील नहीं हो सकते।
जी। हम्म। जी।
रही बात इनकी श्रेणी, कौन सी श्रेणी है, तो निशाचरों की कोई श्रेणी नहीं होती। निशाचर भी आध्यात्मिक रास्ता चुनते हैं, लेकिन वो छुप छुप के चुनते हैं, और छुप छुप के आप जब कर रहे हैं तो उसको समाज में इसलिए नहीं आ रहे हैं क्योंकि समाज में समाज आपको बर्दाश्त नहीं कर पाएगा, समाज आपको योग्य समझता ही नहीं है। लेकिन हमारे सनातन धर्म में एक प्राथमिकता है, जो व्यक्ति आकर के भगवान की शरण में अपने आप को माफ़ी मांग लेता है, हमारे साधु संतगण, हमारे महर्षिगण, हमारी सरकार या कोई भी व्यक्ति हो जो भी बौद्धिक क्षमता से युक्त हैं, वो उनको सदैव माफ़ करने की क्षमता रखते हैं।